हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे उत्तर प्रदेश bar council में registration kaise karayen। चूँकि आप जानते हैं समय समय पे इसमें काफ़ी बदलाव हुए हैं, तो नए बदलाव के साथ अब हम किस तरह से यूपी bar council में registration कराएंगे, इन सब बातों को इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे। साथ ही साथ हम लोग जानेंगे कि registration कराते समय आपको किस किस डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी, फीस कितना लगेगा, ऑनलाइन जमा होगा या डीडी के माध्यम से जमा होगा। तो ये सारी बातें इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करिएगा। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको गूगल पे जाना है। गूगल पे जाना है और गूगल के जाने, गूगल पे जाने के बाद से आपको वहाँ पे सर्च करना है UP bar council dot com. ये आपका वेब एड्रेस दिया हुआ है। इसको जैसे ही आप सर्च करेंगे तो आपके राइट साइड में ऊपर कॉर्नर में डाउनलोड registration फॉर्म का लिंक आएगा, लिखा रहेगा वहाँ पे। वहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो इस तरह का फॉर्म ओपन होकर आपके सामने आ जाएगा। तो चलिए हम लोग देखते हैं फॉर्म में क्या-क्या फिलअप करना है। तो देखिए, ये फॉर्म इस तरह से रहेगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना रिसेंट फ़ोटो लगाना होगा, ठीक है। और फ़ोटो जो है वो कोट और टाई में होना चाहिए, तो इसका आप लोग विशेष तौर पे ध्यान रखेंगे कि फ़ोटो जो है जो भी खिंचवाएंगे वो कोट टाई में होना चाहिए और यहाँ पे bar council के किसी मेंबर द्वारा ये अटेस्ट होना चाहिए। तो चलिए, ये सिंपल सा फॉर्म है, आपको इस, आप जो है इसको पढ़ के भर सकते हैं। कुछ चीज़ें जो है आपको जानना ज़रूरी है, मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे देखिए, जो कैरेक्टर सर्टिफिकेट वाला जो ये चरित्र प्रमाण पत्र है, ये जो है आपको जो है, अ, bar council के किसी जो मेंबर हैं उससे ये उनका यहाँ पे साइन रहेगा, पूरा उनका डिटेल रहेगा, या ऐसे एडवोकेट का होना चाहिए जिनका जो है registration 2010 या उसके पहले हुआ है, यानी जिनका registration हुए यूपी bar council में 10 साल कंप्लीट हो चुके हैं। तो ऐसे लोगों द्वारा, ऐसे अधिवक्ता द्वारा ये आपका चरित्र प्रमाण पत्र अटेस्टेड होगा। उसके बाद से अब सिंपल सा फॉर्म है आपका, ये नाम भरना है, एड्रेस भरना है, पूरा परमानेंट एड्रेस भरना है, मोबाइल नंबर। उसके बाद से एजुकेशन, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपका क्या क्या है, high school, inter, BA, BSc, BCom, LLB कब किए हैं, कितना परसेंट है, किस साल में किए हैं, किस कॉलेज से किए हैं, किस बोर्ड से किए हैं, उसका यहाँ पे पूरा डिटेल आपको देना होगा। उसके बाद से देखिए, ये सिंपल सा फॉर्म है आपको, ये ये घोषणा पत्र है। आप यहाँ पर अपना नाम और अपना नाम, पिता का नाम भर के इसको जो है यहाँ पे नीचे साइन करेंगे। जो महत्वपूर्ण बातें है मैं आपको बताने वाला हूँ। देखिए, अब जो शुल्क की बात है, यहाँ पे शुल्क की बात हम लोग आगे कर लेते हैं। सबसे पहले देखिए, ये फॉर्म जो है कई स्टेप में फॉर्म है, इसको आपको पूरा फिलअप करना है फॉर्म को।
ये देखिए पत्र व्यवहार का पता, उसके बाद से आपका स्थायी पता, उसके बाद से ये इंग्लिश हिंदी दोनों में भरना है। उसके बाद से जो महत्वपूर्ण निर्देश है वो आपको क्या करना है, देखिए एक शपथ पत्र आपको बनवाना है। ये आपको कचहरी से बनेगा और शपथ पत्र कैसे बनेगा आपको सिंपली से कुछ करना नहीं है, घबराने की ज़रूरत नहीं है। बस आप कचहरी में जाएंगे, वहाँ बोल देंगे कि हमें जो है यूपी bar council में रजिस्ट्रेशन कराना है, ये फॉर्म आप देंगे उनको तो वो आपको बनवा कर दे देंगे। तो उसमें कोई ज़्यादा आपको डिटेल देने की ज़रूरत नहीं है, बस नाम, फादर नेम और ये एड्रेस आपको बताना होगा और ये आपको बना करके वहाँ पे दे दिया जाएगा। तो देखिए ये शपथ पत्र का प्रारूप है, सेम ऐसे ही बनेगा और ये दस रुपये के स्टाम्प पेपर पे बनेगा। तो इसको याद रखिएगा, दस रुपये के नोटरी पे ये जो है ये शपथ पत्र बनेगा कचहरी से। उसके बाद से देखिए जो महत्वपूर्ण निर्देश है आवेदन पत्र भरने का, वो किस तरह से भरा जाएगा। सिंपली आपको तो जो डिटेल वहाँ पे दी गई है उसको फिलअप करना ही है। आवेदन पत्र में नाम, father name, address, mobile number, educational qualification etcetera, ये सब चीज़ें आपको भरनी है। उसके बाद से देखिए एक जनवरी 2015 से नए नियम बने हैं, उसमें क्या करना है, जो आवेदन आवेदन करता है उसको जो है अपना आधार कार्ड जो है या अपने पिता का या पति का जो है आवेदन पत्र के साथ संलग्न करना, अटैच करना अनिवार्य है। उपरोक्त के बिना जो है पंजीकरण संभव नहीं होगा। अब क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे देख देखिए, सबसे पहले आपका high school, inter, BA, BSc, BCom जो भी हो, उसके बाद से एलएलबी, इसके अलावा जो भी एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन हो उन सब का जो है जो मार्कशीट है, प्रमाण पत्र है, डिग्री है, ये सारी चीज़ें मार्कशीट लगेगी, यानी अंक पत्र, प्रमाण पत्र और जो डिग्री होती है वो आपको जो है दो सेट करानी है। सबकी दो सेट, हाई स्कूल की, इंटर की, ग्रेजुएशन की, बीएससी की, बीकॉम की, बीए की, एलएलबी की, ये दो दो सेट आपको करानी है। डिग्री भी, मार्कशीट भी, प्रमाण पत्र भी। और इसके अलावा आपको एक शपथ पत्र बनवाना है। शपथ पत्र में जैसा, जैसा कि आपको बताया कि उसका प्रारूप भी दिखाया आपको, दस रुपये के स्टाम्प पे शपथ पत्र बनेगा। इसके बाद से आपको एक ब्लैंक अपने नाम से, याद रखिएगा ब्लैंक रहेगा, अपने नाम से रहेगा, एक जो है पाँच सौ रुपये का जनरल स्टाम्प पेपर खरीदना है, ये भी कचहरी से मिल जाएगा। तो पाँच सौ रुपये का जनरल स्टाम्प पेपर हो गया। इसके बाद से आपको जो एलएलबी, चूँकि आप अगर रिसेंटली किए हैं तो जानते हैं कितनी जल्दी आपको डिग्री मिलेगी नहीं, तो एलएलबी की डिग्री नहीं है आपके पास तो उसके लिए आप अपने कॉलेज से प्रोविजनल बनवा करके लगवाएंगे। तो प्रोविजनल जो होगा वो ओरिजिनल लगेगा, उसका कोई फ़ोटोकॉपी नहीं लगता है।
तो ये सारी चीज़ें जो है आपको लग, लगानी है इस फॉर्म के साथ। उसके बाद से आपको जो है एक लिफाफा इस फॉर्म के साथ जो है भेजनी है, वो जो है पच्चीस इंटू तीस सेंटीमीटर का लिफाफा होगा और उस पर छत्तीस रुपये का डाक टिकट लगा होगा। चूँकि ये इसलिए मांगा जाता है ताकि जो रजिस्ट्रेशन प्रमाण पत्र आपको दिया जाएगा वो आपके, चूँकि अब आपके एड्रेस पे भेजा जा रहा है तो इसीलिए इस लिफाफा को जो आप भेजेंगे उसी लिफाफा में करके जो है आपको वो रजिस्ट्रेशन प्रमाण पत्र और आईडी कार्ड जो है आपके उस एड्रेस पे भेज दिया जाएगा। तो उस पर पूरा डिटेल होना चाहिए, जो लिफाफा भेजेंगे आप उस पर आपका नाम होना चाहिए, पिता का नाम होना चाहिए, पूरा पता होना चाहिए, पिन कोड होना चाहिए, ये सब उस पर होना चाहिए। और यदि आप एससी कैटेगरी से आते हैं तो उसका जो सर्टिफिकेट है, कास्ट सर्टिफिकेट ओरिजिनल और उसका जो है फ़ोटो कॉपी दोनों आपको इस फॉर्म के साथ संलग्न करना है, जमा करना है। इसके अलावा पांच फ़ोटो आपको लगानी है। आप देख सकते हैं पांच पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो लगेगा और पांचों फ़ोटो जो है वो कोट और टाई में होना चाहिए या शेरवानी में होनी चाहिए, बंद गले की जो शेरवानी होती है। तो इसलिए इस बात का आप बिल्कुल ध्यान रखेंगे कि जो भी फ़ोटो लगाएंगे वो कोट टाई में होना चाहिए। तो इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है कि कोट टाई नहीं है मेरे पास। आप सिंपली लैब स्टूडियो वाले के पास जाएंगे, उससे बोल देंगे कि कोट अगर जब वो सामान्य फ़ोटो खींचेगा उस पर वो कोट टाई अपने से उस पर लगा देगा। तो इस तरह से आपका फ़ोटो भी बन जाएगा। तो पांच फ़ोटो जो है इस फॉर्म के साथ आपको लगानी है। और चरित्र प्रमाण पत्र के बारे में मैंने आपको बता दिया कि ऐसा अधिवक्ता जिनका रजिस्ट्रेशन जो है दस साल पुराना हो, यानी 2010 या उससे पहले का हो, या bar council के किसी मेंबर द्वारा अटेस्ट होना चाहिए। तो ये सारी डिटेल है उस फॉर्म के साथ आप जो है bar council के ऑफिस में जमा कर सकते हैं। और जो फीस की मैंने आप बात की है कि फ़ीस कितने आ, क्या क्या लगेगा उसको भी मैं बता दूं, लेकिन उसके पहले आप जो देखिए जो चूँकि कार्यालय में छुट्टियां भी होती हैं तो किस किस छुट्टी के दिन छुट्टी होती है उसको भी आप लोगों को विशेष तौर पे ध्यान रखना होगा और उस दिन आप जो है कार्यालय बिल्कुल ना आएँ। तो देखिए छुट्टी कब होती है, माह के प्रत्येक मंगलवार, द्वितीय बुधवार तथा राजकीय अवकाश के दिन कार्यालय बंद रहेगा। यानी प्रत्येक मंगलवार को, माह के द्वितीय बुधवार को और संडे तो छुट्टी रहती है। इसके अलावा भी जो भी गैजेटेड छुट्टी होती है उस दिन जो है ये कार्यालय बंद रहता है, bar council की ऑफिस बंद रहती है। और महत्वपूर्ण बात यह है कि आप जो भी डीडी बनवाएंगे, चूँकि डीडी किसके नाम बनवाना है मैं आपको बता दूंगा अभी। डीडी जो बनवाएंगे और जो जनरल स्टाम्प पेपर रहेगा उसके पीछे जो है अपना जो है नाम और पता अवश्य लिखें, ठीक है। और जो डीडी बनवाएंगे और जो जनरल स्टाम्प पेपर होगा उसकी भी एक एक फ़ोटो कॉपी जो है इस फॉर्म के साथ संलग्न करें और उसकी जो फ़ोटो कॉपी जो है एक एक जो है अपने पास भी रख लें। तो चलिए आगे देखते हैं। नोट, नोट ये क्या यहाँ लिखा हुआ है, देखिए, सत्र 2009-10 अर्थात जो लोग वर्ष 2010 में एलएलबी फाइनल परीक्षा उत्तीर्ण हैं उसके बाद पंजीकरण करने वाले अधिवक्ताओं को अस्थायी दो वर्ष के लिए मान्य अधिवक्ता पंजीकरण प्रमाण पत्र निर्गत किया जाएगा। यानी जो लोग 2010 के पहले पास हैं वो ठीक हैं, लेकिन जो लोग 2010 के बाद से एलएलबी पास किए हैं उनके लिए ये जो रजिस्ट्रेशन प्रमाण पत्र मिलता है वो दो साल के लिए अस्थायी तौर पे मान्य होता है। और इन दो सालों के अंदर करना क्या होता है, आपको जो है एआईबीसी यानी ऑल इंडिया bar council की तरफ से जो एग्ज़ाम होते हैं उस एग्ज़ाम को आपको उत्तीर्ण करना होता है। उसके बाद से जो है आपको जो है परमानेंट जो है यानी अस्थाई पंजीकरण प्रमाण पत्र दे दिया जाता है। तो अगर इन दो सालों में आप जो है एआईबीसी का एग्ज़ाम पास नहीं कर पाते हैं तो आपको जो है अस्थाई पंजीकरण प्रमाण पत्र नहीं दिया जाएगा। यह नया रूल बना है 2015 यानी जो 2010 के बाद से एलएलबी परीक्षा पास हुए हैं। तो एआईबीसी का एग्ज़ाम जो है हर साल जो है लगभग दो बार आयोजित किया जाता है और इस समय फॉर्म आया हुआ है एआईबीसी का। तो जो लोग एलएलबी कर चुके हैं जिनका यूपी bar council में रजिस्ट्रेशन हो चुका है, एक बात और नोट करिएगा कि एआईबीसी का फॉर्म वही भर सकता है जिसका जो है bar council में रजिस्ट्रेशन हो चुका है, चाहे वो जिस स्टेट का होगा। अगर यूपी का है तो यूपी bar council में रजिस्ट्रेशन होने के बाद ही वो व्यक्ति एआईबीसी का फॉर्म भर सकता है। तो अगर आपने अभी तक फॉर्म नहीं भरा है तो यूपी bar council का फॉर्म भर दीजिए। उसके बाद से आपको तुरंत वहाँ से नंबर मिल जाता है और वही नंबर जो है उस फॉर्म में डाला जाता है, जो कि प्रमाण पत्र बनने में समय लगता है, पाँच छः महीने बाद मिलता है, लेकिन नंबर आपको एक दो दिन में, चार दिन में वहाँ से अगर आप संपर्क करेंगे तो आपको दे दिया जाएगा और वही नंबर जो है आपका रजिस्ट्रेशन नंबर होता है और वही नंबर आपको एआईबीसी के फॉर्म में फिल करना होता है। अब देखिए कि फ़ीस क्या कैसे जमा करना है। देखिए फ़ीस के लिए क्या करना है, फ़ीस जो है दो तरीक़ों से जमा कर सकते हैं। एक नेफ्ट ऑनलाइन या नेफ्ट के माध्यम से, बैंक का बड़ौदा बैंक ऑफ बड़ौदा जो है मुख्य शाखा इलाहाबाद के खाते में, और वो जो है खाता किस नाम से रहेगा, देखिए खाता का नाम है bar council of Uttar Pradesh Allahabad. खाता संख्या है, ये खाता संख्या है और आईएफएससी कोड है B R A B O Allahabad, यानी बैंक ऑफ बड़ौदा इलाहाबाद का ये जो है खाता नंबर है। और दूसरा माध्यम है बैंक ड्राफ्ट यानी डीडी के माध्यम से। तो डीडी के माध्यम से जो है कैसे फॉर्म भरना है आपको मैं बता रहा हूँ।
तो डीडी के माध्यम से जो बनवाएंगे वो किसके नाम से बनवाना है आपको? आपको बनवाना है bar council of Uttar Pradesh Allahabad के नाम से, और सिर्फ एक डीडी बनवानी है। इसके पहले छः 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 डीडी बनती थी अलग अलग नामों से। दो हज़ार उन्नीस में जो रजिस्ट्रेशन कराए हैं उन्हें पता होगा कि छः छः डीडी बनती थी, लेकिन अब क्या हो रहा है कि सिर्फ एक ही डीडी बन रही है। अब देखिए कितने का फॉर्म है। देखिए जनरल एंड एज बिलो अड़तीस, यानी जनरल और ऐसे कैंडिडेट, जनरल में जनरल और ओबीसी दोनों इंक्लूड हैं। तो जनरल और ऐसे कैंडिडेट जिनकी जो आयु है अड़तीस वर्ष तक है, अड़तीस वर्ष से कम है, वो पंद्रह हज़ार एक सौ पैंसठ रुपये की डीडी बनवाएंगे। और दूसरा जनरल और ऐसे कैंडिडेट जिनकी आयु जो है अड़तीस से पैंतालीस वर्ष के बीच है, बीस हज़ार एक सौ पैंसठ की बनवाएंगे, यानी जनरल ओबीसी। जनरल ओबीसी कैसे कैंडिडेट कैंडिडेट जिनकी आयु पैंतालीस से पचास वर्ष के बीच है, वो सत्रह हज़ार एक सौ पैंसठ की डीडी बनवाएंगे। और जनरल और ऐसे कैंडिडेट जो पचास से ऊपर के हैं और रिटायर्ड कर्मचारी हैं, वो सत्ताईस हज़ार एक सौ पैंसठ रुपये की डीडी बनवाएंगे। एस सी एस टी का देख लीजिए, S C S T below अड़तीस वर्ष के नीचे बारह हज़ार चालीस रुपये का डीडी बनवाएंगे। एस सी एस टी अड़तीस से पैंतालीस वर्ष के बीच सत्रह हज़ार चालीस की डीडी बनवाएंगे। एस सी एस टी पैंतालीस से पचास वर्ष के बीच चौदह हज़ार चालीस की डीडी बनवाएंगे। और एस सी एस टी पचास और उसके ऊपर और रिटायर्ड जो हैं चौबीस हज़ार चालीस की डीडी बनवाएंगे। तो इतने की डीडी बनवानी है आपको, सिर्फ एक डीडी बनवानी है। पहले छः छः डीडी बनवानी होती थी, बहुत मुश्किल होता था, बहुत समय लगता था, लेकिन अब ये बहुत अच्छा कर दिया गया है, सिर्फ आपको एक ही डीडी बनवाना है। तो इस तरह डीडी बनवा करके जो है आप इस फॉर्म के साथ संलग्न संलग्न करेंगे। और डीडी जो भी बनवाएंगे उसके पीछे जो है अपना नाम, पता, पिन नंबर सब लिखना आपको ज़रूरी है। और साथ ही साथ डीडी की एक फ़ोटो कॉपी भी लगाएंगे, एक फ़ोटो कॉपी अपने पास रखेंगे। नोटरी जो पाँच सौ रुपये का स्टाम्प खरीदेंगे उसका भी एक फ़ोटो कॉपी लगाएंगे, एक फ़ोटो कॉपी अपने पास रख लीजिएगा। और जो भी डॉक्यूमेंट्स इस फॉर्म के साथ आप लगाएंगे उसकी एक कोशिश करिएगा कि एक सेट जो है एक कॉपी अपने पास ज़रूर रखिएगा। तो इस तरह से जब फॉर्म आप वहाँ पे जमा करेंगे पूरा ये फिल करके bar council of Uttar Pradesh के ऑफिस में, ये उसकी ऑफिस है, जब यहाँ पे फॉर्म जमा करेंगे तो लगभग पाँच से छः महीने मान के चलिए क्या प्रोसेस लग, समय लगता है इसमें। पाँच छः महीने में जो है आपको जो है अधिवक्ता पंजीकरण प्रमाण पत्र और आईडी कार्ड जो है आपके एड्रेस पे स्पीड पोस्ट के द्वारा भेज दी जाएगी। और ये जो पंजीकरण प्रमाण पत्र होता है वो सिर्फ दो साल के लिए वैलिड होता है और इन दो सालों के बीच आपको जो है A I B C exam pass करना होता है। तो दोस्तों इस तरह से पूरी प्रोसेस है, इसको आप कंप्लीट करके अधिवक्ता के रूप में पंजीकरण करा सकते हैं। तो इस वीडियो से संबंधित जो भी आपकी क्वेरी हो, जो भी क्वेश्चन हो, आप कमेंट कर सकते हैं। साथ ही वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो अधिक से अधिक शेयर करिए। धन्यवाद।